Hello and welcome to Xplore Academy. So in this video we are going to discuss P Y Qs of uh, H P A S, Allied and Naib Tehsildar. अब ये सेक्शन वाइज रहेंगे, आपको वीडियो में अंत तक बने रहना है। आपके एच एस के आने वाले या Allied के आने वाले एग्जाम के लिए बहुत रेलेवेंट है। आपका पूरा का पूरा रिवीजन पी वाई क्यू का इससे हो जाएगा और ये सेक्शन वाइज है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। फॉर एग्जाम्पल आप अगर टॉपिक देखेंगे, एच एस का सिलेबस आप देखते हैं तो पहली लाइन आपको मिलेगी उसमें ये वाली G S one unit one sub unit three में। अगर किसी को सिलेबस नहीं पता है तो एक बार वो सिलेबस को क्रॉस चेक कर ले, नहीं पता है तब भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आप एच एस की तैयारी नहीं कर रहे हैं, Allied की तैयारी नहीं कर रहे हैं, इसके अलावा किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो भी आपको पी वाई क्यू पढ़ लेने चाहिए। आप हिमाचल जी के नहीं भी पढ़ना चाह रहे हैं, आप स्किप करना चाह रहे हैं, इसमें से कोई भी आपका एग्जाम हो तो पाँच से छः या आठ से दस क्वेश्चन आपको डायरेक्टली यहीं से आपको देखने को मिल जाते हैं। क्लियर? तो पी वाई क्यू को अच्छे से डिस्कस करते हैं, हम सिर्फ आंसर आंसर देखेंगे ज़रा यहाँ पर। और ये जो पी डी एफ है ये आपके कोर्स में ही है, इसके प्रिंट आउट आप घर मंगवा सकते हैं। जो भी इस चैनल पर नए हैं, सबसे पहले एक ही काम है आप सबके लिए कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के। अपना ध्यान यहीं पर रखिएगा। थोड़ी सी ये बड़ी वीडियो हो सकती है लेकिन ये आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगी। एग्जाम हॉल में पहले जाने से पहले आप इस वीडियो को ज़रूर देख लें और एक बार या दो बार ज़रूर देख लें। दूसरी बार आपने क्या करना है, वन पॉइंट फाइव पे इसको देख लेना है। अभी तो हम स्पीड में ही चलेंगे। वैसे I hope कि आप सभी को हिमाचल जीके का थोड़ा सा नॉलेज होगा, तो इसीलिए हम थोड़ा सा स्पीड में जाएंगे इसमें। For example we have question number one, read the following statements carefully. H P S prelim दो हज़ार इक्कीस में क्वेश्चन आया कि Raja Sansar Chand of the Kangra died in eighteen twenty five and Raja Sansar Chand of the Kangra invaded Bilaspur in the state in seventeen ninety six. In eighteen forty four Sikh General Zorawar Singh annexed the territories of the Lahaul Spiti to the Sikh state, and on August twenty four eighteen oh nine Maharaja Ranjit Singh took over possession of the Kangra fort. तो इसमें से कौन सी स्टेटमेंट ठीक है? देखिए क्वेश्चन जो है वो आपका बहुत ईजी है। क्वेश्चन ईजी किस तरीके से है, अगर आप देखें कि संसार चंद की जो डेथ हुई थी वो आपका अठारह सौ चौबीस के आसपास हुई थी, अठारह सौ चौबीस ईडी में हुई थी। क्लियर? और दूसरा हमारे पास Raja Sansar Chand invaded the Kangra Bilaspur, जो कांगड़ा जो यहाँ के संसार चंद राजा थे उन्होंने बिलासपुर स्टेट को सेवनटीन नाइंटी सिक्स में इन्वेड किया था, तो ये स्टेटमेंट ठीक है। इसका मतलब दूसरा अगर ठीक है पहली गलत है, तो पहली गलत है तो ये स्टेटमेंट गलत हो गई। बच गया पास दो या तीन या दो और चार हो गया। तो दूसरा कह रहा है फिर अठारह सौ चौबीस में Sikh general Zorawar Singh invaded या annex the territories of Lahaul Spiti to the Sikh state. अब अठारह सौ चौवालीस की बात है जहां पर आपका सिख एम्पायर डिक्लाइन पर था, तो इसका मतलब ये वाली स्टेटमेंट आपकी गलत हो जाती है। And on August twenty four eighteen oh nine Maharaja Ranjit Singh took over the possession of the Kangra fort, ये आपकी करेक्ट है। तो we have answer two and four, two and four is correct. यहाँ से क्वेश्चन क्या आ जाएगा अगर एग्जाम में एग्जाम हॉल में कुछ दूसरे क्वेश्चन आपको पूछे जाए तो, तो महाराजा रंजीत सिंह के द्वारा कब कांगड़ा फोर्ट का पोजीशन लिया गया, क्वेश्चन ऐसा पुट आउट हो जाएगा। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है, एग्जाम के लिए बहुत जरूरी है। इसके नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाएं। The stone inscription found In the Chamba region have mostly been written in which script. तो जो जो चंबा में आपके जो इंस्क्रिप्शन मिले हुए हैं, अभिलेख मिले हुए हैं, वो कौन सी स्क्रिप्ट में लिखे गए हैं? तो we have answer B, that is Sharda and Tankri में। ठीक है, शारदा और टांकरी में, क्योंकि आपको चंबा में ज़्यादातर जो इंस्क्रिप्शन मिलते हैं वो आपको चंबा में ही मिलते हैं, और क्यों मिलते हैं इसका रीज़न भी आपको पता होना चाहिए। थर्टी सिक्स जो आपका वहाँ पर अभी अभिलेखागार है, तो उस चीज़ से आपके सबसे पहले स्टार्टिंग वहाँ से हुई। आपके थर्टी सिक्स जो इंस्क्रिप्शन है हाईएस्ट नंबर, वो आपको शारदा और टांकरी स्क्रिप्ट में चंबा में ही मिले हुए हैं। Question number three, eighteen zero four में the ruler of the Bilaspur, Mandi, Chamba and other hills small rulers of the Kangra area invited others to invade Kangra. तो किसको बुलाया गया था आपका? सिंपल सा आंसर हो गया आपका कि गोरखा आर्मी चीफ अमर सिंह थापा को बुलाया गया। जब यहाँ पर अमर सिंह जब यहाँ पर कांगड़ा में संसार चंद का प्रभुत्व हो गया था तो किसको बुलाया गया था? गोरखा आर्मी चीफ अमर सिंह थापा को। Easy question. Question number four है, which of the raja of the Chamba transfer the capital of his state from the Bharmour to Chamba. तो किसके द्वारा ये कैपिटल शिफ्ट किया गया था? तो we have Sahil Varman. तो साहिल वर्मन जी के द्वारा ये कैपिटल शिफ्ट शिफ्ट किया गया था। इन्हीं की आपकी बेटी चंपावती, चंबा शहर की स्थापना, वो सब चीजें। Then question number five, which was the old capital of Kullu Rajas from which the twelfth generation of the Kullu Rajas ruled. H P S दो हज़ार सत्रह में आएगा है। और ये बहुत इजी क्वेश्चन है अगर आप इसको ध्यान से देखें। सेम लाइन आपकी uh, लिखी गई है, हर एक बुक में लिखी गई कि वहां से लगभग बारह जनरेशन के द्वारा रूल किया गया था। अगर हम इसके ओरिजिनल uh, नाम पे जाएं तो यहाँ पे है आंसर बी है बी जगत सुख। जगत सुख को और क्या कहते हैं? नास्त। ठीक है, नास्त भी इसको पहले कहते थे। तो यहीं से ट्वेल्थ जनरेशन ने यहाँ से रूल किया। आपको पता होना चाहिए कि बिसुत पाल के द्वारा जो टेरिटरी थी, जो कैपिटल थी, उसको कहाँ शिफ्ट किया गया था। बताइएगा मुझे कमेंट सेक्शन में, जरूर बताइएगा। क्या होता है कई बार आप स्किप कर देते हैं, लिखिएगा। लिखने से क्या होगा, कमेंट सेक्शन में आपको वो रिटेन हो जाएगा कि मैंने वहां पर ऐसा लिखा था। अगर वो कोई आपको लाइक कर रहा है वहां पर आपके कमेंट को, तो आपको वो फिर मैसेज आएगा कि भैया किसी ने आपके कमेंट को लाइक किया है, तो आपको वो पता भी चल जाएगा, आपका रिवीजन हो जाएगा उस वक्त के लिए। तो ऐसे कमेंट जब आप करते हैं तो वो नोटिफिकेशन के थ्रू जो पॉजिटिव नोटिफिकेशन है वो आपको आ जाएगी फिर कि भैया आपके कमेंट को किसी ने लाइक किया है, तो आपको वो और ज़्यादा रिटेन हो जाएगा कि मैंने तो ठीक ही लिखा था कमेंट सेक्शन में। Question number six, which of the author of the book book Kullu and Lahaul. Kullu और लाहौल जो बुक है वो किसके द्वारा लिखी गई है? We have Bruce. तो ये लिखी गई है चार्ली ग्रेवेनल ब्रूस के द्वारा। तो we have Charles Greville Bruce के द्वारा। इंपॉर्टेंट हो गया यहाँ से क्वेश्चन, और एग्जाम के लिए भी आपका कि आगे वाला जो क्वेश्चन है तो यहाँ से हो जाएगा। This is answer. When did the Chandrabhaga valley, which was held as a jagir by families of the Tibetan origin, came under the sway of the Kullu? तो ये कब उनके अधीन में आते हैं? तो ये आते हैं लगभग आपके सेवनटीन्थ सेंचुरी के आसपास में। कब आते हैं? लगभग सेवनटीन्थ सेंचुरी के आसपास में ये इनके अधीन आ जाते हैं। तो यह आपका देखिएगा सोलह सौ मानसिंह जो राजा थे यहाँ पर, जब यहाँ पर राजा थे मानसिंह, उनका टाइम पीरियड था सिक्सटीन एटी एट से लेकर के सेवनटीन नाइंटी तक, तो सत्रह सौ उन्नीस तक का इनका टाइम पीरियड था। He invaded Mandi and conquered the area of the areas including Darrang salt mines. और उन्होंने फोर्स किया the ruler of Ladakh to fix the boundaries between Kullu and Ladakh. और कहां पर? एट लिंगटी, कहां पर? At Lingti plain in Spiti was made made to pay tributes. तो इसको ट्रिब्यूट पे करनी पड़ती थी। तो यहां पर आपके कह रहा है कि चंद्रभागा जो है वो कब इनके अंडर आ जाती है कुल्लू के अधीन, तो सेवनटीन सेंचुरी के आसपास में। क्वेश्चन नंबर एट है, which ruler which Mughal ruler is said to have given the title of Mian to the Rajput princes of the Punjab hill states who were hold hostages in the royal court. यहां से भी आपका इजी वाला क्वेश्चन बनता है, तो we have answer is Jahangir. ठीक है, आंसर is Jahangir. तो which Mughal Mughal ruler is said to have given the title of Mians to the Rajput princes of the Punjab hill states who were held hostages in the royal court, तो आंसर is Jahangir. तो ये परंपरा आपके अकबर के टाइम पीरियड से शुरू हो जाएगी हो जाती है। ठीक है, यहाँ से आपकी ये परंपरा जो है वो शुरू हो जाती है। अगर आपको स्टोरी याद हो कि कौन उस समय बंदी बना दे रखा गया था, विधि चंद वाली स्टोरी आपको थोड़ी बहुत याद हो तो यहाँ से तो आपकी तैयारी अच्छी है। ठीक है, विधि चंद की स्टोरी गोविंद चंद के पास रख देते हैं अपने बेटे, तो ये रिवोल्ट करते हैं, उनको लगता है कि भाई उनके पिताजी मार दिए गए हैं, फिर वो रिवोल्ट करते हैं। तो ये सब चीज़ें होती हैं, आपको ये याद रखना है उनको रिवोल्ट को सप्रेस करने के लिए किसको भेजा जाता है। Next question is question number nine, which Raja of the Spiti invaded Kullu and made it tributary. ऐसा ही क्वेश्चन यहाँ पर अभी कुछ था, तो which Raja of the Spiti invaded Kullu and made it tributary, तो आंसर क्या होना चाहिए हमारे पास? Question number nine, answer is Rajendra Sen. तो राजेंद्र सेन is answer. क्या था इसका देखिए कि which Raja of the Spiti invaded Kullu, Kullu पर किस स्पीति के कौन से राजा ने कुल्लू पर अटैक किया और उसे अपनी रियासत में शामिल कर दिया था, तो we have Rajendra Sen. Next question है, who built the Lakshmi Narayan temple of the Chamba. Simple सा क्वेश्चन की लक्ष्मी नारायण जो टेम्पल है वो किसके द्वारा बनाया गया था? Answer is Sahil Varman. तो साहिल वर्मन ने यहाँ पर चौरासी योगी जो उस समय आए थे, ठीक है, चौरासी जो टेम्पल्स उनके द्वारा फिर बनाया गया था। यहाँ पर वही चंबा चंपावती वाली जो स्टोरी यहाँ से रिलेटेड है। युगांकर वर्मन इनके बेटे आ गए, ठीक है, उनकी पत्नी के द्वारा भी वहां पर ये बनाया गया था, मंदिर बनाया गया था। And question number eleven, which Raja wooing of the Nokhu Gadan is depicted in the Raja Gadan love lyrics. तो किसके बारे में राजा गदन और इनके बीच में जो लव लिरिक्स हैं उसमें किसके बारे में जिक्र किया गया है? तो we have Raja Sansarchand, Raja Sansarchand का और नोखू गदन, नोखू गदन और राजा संसारचंद का जिक्र किया गया है इसमें राजा गदन के लव लिरिक्स में। Question number twelve, which Raja of the Nurpur princely state built the Taragarh fort in the territory of the Chamba princely state around sixteen twenty five and thirty eighty. तो सोलह सौ पच्चीस के आसपास या सोलह सौ तीस, सोलह सौ पच्चीस से सोलह सौ तीस के आसपास यहाँ पर किसके द्वारा चंबा नूरपुर प्रिंसली स्टेट में तारागढ़ फोर्ट कंस्ट्रक्ट किया गया था?
In the territory of the Chamba princely state. तो this is important, exam के लिए इंपॉर्टेंट बन जाएगा क्वेश्चन ये। तो क्वेश्चन नंबर बारह, आंसर is B, राजा जगत सिंह के द्वारा इसका फॉर्मेशन किया गया था। तो Raja Jagat Singh from the Chamba was secretly fortified by him, जो उन्होंने फोर्ट्रेस ये किया था, जो इन्होंने रूल किया लगभग सोलह सौ चालीस बयालीस के आसपास। Next is question number thirteen, which Raja of the Kullu was taken prisoner by the Suket princely state around अठारह सौ आठ सौ पचास से नौ सौ एडी के आसपास। तो कुल्लू का वो कौन सा राजा था जिसको सुकेत के राजा के द्वारा उसको बंदी बना करके ले जाया गया था? तो answer is Bhupal, answer is Bhupal. Trivikram Sen, ठीक है, ये वाली स्टोरी आपको थोड़ी बहुत अगर यहां से याद हो तो ठीक है। तो भूपाल is answer, ठीक है, Bhupal. Question number fourteen, which what is the name of the yogi who guided Raja Sahil Varman of the Chamba princely state regarding the site of the new capital of his state? तो क्या इसका आंसर हो सकता है? Question number fourteen, answer is Charpatnath. ये कह रहा है उसको योगी का नाम क्या था जिसने साहिल वर्मन की आ, आ, उस समय हेल्प भी करी थी to establish the new new capital of the state, तो वो थे आपके चरपतनाथ, क्योंकि चौरासी योगी थे वो, उसमें से एक ही आपके ये भी थे, one of the eighty four yogis who visited the area lower portion of the Ravi valley. ठीक है, कहाँ पर विजिट किए थे वो? Lower portion of Ravi valley. Clear. Next is question number fifteen, which Mughal emperor got the got a mosque built inside the Kangra fort? अब कब इसको कैप्चर कर दिया गया था? आपने देखा कि जहांगीर यहाँ पर विजिट करता है सोलह सौ बीस के आसपास या सितंबर सोलह सौ बीस के आसपास कांगड़ा फोर्ट पर विजय हासिल कर दी जाती है। आफ्टर the three attempts, तीन अटेम्प्ट वो करता है, तो उसमें तीसरे वाले अटेम्प्ट में वो सक्सेसफुल हो जाता है और, और यहाँ पर जहांगीर इस पर कब्जा कर लेता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का answer is C. Question number sixteen, तो वो यहाँ पर इस कांगड़ा फोर्ट के अंदर एक मस्जिद भी बनाता है। Question number sixteen, which European traveller travelled from Nahan to Jammu via Nurpur around seventeen eighty three? तो कौन उस समय यहाँ पर ट्रेवल करता है? We have Foster. अब मैंने आपको एग्जाम के लिए एक ट्रिक भी बताई थी कि वो फॉरेनर मोरख, थेवेनॉट और एक और मैंने बताया था आ, क्या था वो था, वो फॉरेनर मोरख कुछ बीच बाजार में माल फूकने लगे, ऐसा करके मैंने आपको ट्रिक भी बताई थी। नहीं पता है तो आपकी हिमाचल जीके के नोट्स में आपको क्लियरली बताया था वो। Question number seventeen, which of the following which of the following, अब ये भी कब आए थे यहाँ पर? सेवनटीन एटी थ्री के आसपास आए थे और उन्होंने इसके बारे में डिस्क्राइब भी किया है। Question number seventeen, which of the following restore the territory of the Kutlehar princely state which had been seized by the Raja Sansar Chand of the Kangra? तो किसके द्वारा रिस्टोर किया गया टेरिटरी ऑफ the Kutlehar जो इससे पहले राजा संसार चंद के द्वारा कैप्चर कर लिया गया था? तो we have Gorkhas. जब यहाँ पर गोरखास आए, एक स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग आपका ओपोनेंट आया संसार चंद का, तो उनके द्वारा इसको फ्री करवाया गया था, इसको इंडिपेंडेंट या घोषित कर दिया गया था, which has been seized by the Sansar Chand of the Kangra. Question number eighteen, Which craftsman in the court of the Raja Meru Varman of the Chamba built the metal alloy या अष्टधातु image of the Bharmour in the Chhatrali temple? Important question है ये, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है आने वाले। तो answer is Gugga. Answer is Gugga. Gugga was the कह सकते हैं हम prominent craftsman in the court of the Raja Meru Varman, और उनके द्वारा ही ये अष्टधातु जो है बनाई गई थी Gugga. Question number nineteen, which Raja of the Kangra organized all the hill chiefs between the Jammu and Kangra in fifteen eighty-eight eighty-nine against Akbar? तो कौन से ऐसे राजा थे जिन्होंने हिल चीफ फ्रॉम जम्मू से लेकर के आपके जितने भी हिल स्टेट से, कांगड़ा से लेकर जम्मू एंड कांगड़ा और जम्मू के बीच में जितने भी राजा आ रहे थे उन सभी को खिलाफ कर दिया था अकबर के खिलाफ में, उन सभी को इकट्ठा कर दिया था अकबर के खिलाफ में। ये स्टोरी आपकी यहीं से रिलेटेड है, ये वाली स्टोरी जो मैंने यहाँ पर आपको बताई ये स्टोरी इसी से रिलेटेड है। तो आंसर भी है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन राजा विधि चंद। ठीक है, राजा विधि चंद इसकी इसने ये ऑर्गेनाइज करवाया था। लेकिन इसमें आप बाद में देखते हैं कि Raja of Guler did not participate, this is important. ठीक है, question number twenty, which season of the Dameri Nurpur was sent by the Jahangir to capture Nagarkot fort, who joined hill chiefs to plunder the imperial territory and later fled to Mao fort? तो question number twenty we have Surajmal. ठीक है, सूरजमल को भेज दिया जाता है, लेकिन ये फिर से झगड़ा कर लेता है, तो बार बार ये झगड़ा करता है, आपने देखा भी था। अगर आपने यही ऊपर वाली जो कहानी थी कि जहांगीर के द्वारा जब फोर्ट कैप्चर करने के लिए इसको भेजा गया था सिक्सटीन सेवनटीन, लगभग सोलह सौ सत्रह की ये बात है। दमेरी प्रेजेंट डे नूरपुर है, दमेरी यहाँ पर लिखा गया है, दमेरी नूरपुर साथ में भी लिखा गया है। तो अगर ऐसा आ गया कि नूरपुर का पुराना नाम दमेरी आ गया। However Surajmal rebelled against the Mughals and unable to capture the Kangra fort, और वो माओ कोर्ट में भाग जाता है। Question number twenty one, where is that fair held in which only women and the children are allowed to participate? तो ये आपका चंबा में होता है, सुई फेयर। सुई फेयर यही आपका, जब चंबा शहर की स्थापना तो कर दी जाती है लेकिन वहां पर पानी की कमी होती है। अब पानी की कमी को कैसा पूरा किया जाए उसके लिए कोई सोल्यूशन नहीं निकल रहा था। सोल्यूशन ना निकले तो रानी ने, राजा को एक सपना आता है कि भैया रानी एक किसी परिवार के एक व्यक्ति को अपनी बलि देनी पड़ेगी, तो रानी कह देगी हम दे देंगे। तो वो जाते हैं बलोटा शहर नामक बलोटा गांव था, वहां पर दफनाया जाता है, फिर पानी आ जाता है शहर में। तो ऐसी ऐसी कहानी रिलेटेड है। तो उनकी याद में फिर आपका सुनैना देवी उनका नाम था, तो उनकी याद में फिर सुई फेयर मनाया जाता है, जिसमें सिर्फ बच्चे और महिलाएं ज्यादातर पार्टिसिपेट करती हैं। Question number twenty two, who uh, started a land revenue settlement in Chamba in eighteen seventy-six, which resulted in the considerable gain to the state finances? Important question है ये भी कि लैंड सेटलमेंट, ये रेवेन्यू सेटलमेंट चंबा में किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था अठारह सौ छिहत्तर में? तो he was Major Blair, Major Read, Colonel Read यहाँ पर लिखा गया है। ठीक है, answer is Major Blair Read. इनको सुपरिटेंडेंट घोषित कर दिया गया था अठारह सौ तिरसठ में। तो अठारह सौ तिरसठ में appointed as appointed as superintendent. Superintendent की स्पेलिंग यहाँ पे सुपर इंटेंडेंट, ठीक है, सुपरिटेंडेंट को अपॉइंट कर दिया जाता है। और फिर यहाँ पर ये बहुत सारे रिफॉर्म इंट्रोड्यूस करते हैं, चाहे वो आपका पोस्ट ऑफिस से रिलेटेड हो, प्राइमरी स्कूल हो, स्टेट हॉस्पिटल हो, रेजिडेंसी हो, तो बहुत सारे रिफॉर्म ये चलाते हैं यहाँ पर, चाहे वो फॉरेस्ट से रिलेटेड हो, for example administration of forest. Question number twenty three, who was the first European to visit Kullu on his way to Ladakh in eighteen twenty? Allied में पूछा गया क्वेश्चन है, तो question number twenty three we have B, Moorcroft. तो मूरक्राफ्ट आते हैं आपके लगभग अठारह सौ बीस के आसपास में ही, यहाँ पर लिखा भी गया है, तो ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है। Question number twenty four, which of the following battle was fought on twenty eighth of January eighteen forty six between the British led by Sir Henry Smith and Sikh led by Ranjot Singh Majithia? तो यहां से क्वेश्चन आने की संभावना ज्यादा है। ऐसा आ सकता है नेक्स्ट बार कि भैया ये वाली जो बैटल है ये किसके बीच में हुई, ऐसा आ सकता है। तो this is the battle of Aliwal. Battle of Aliwal ये आपकी होती है इन दोनों के बीच में ही, ठीक है। तो answer is battle of Aliwal, इसको याद रख सकते हैं आप। ये होती है आपकी सतलुज नदी के किनारे में twenty eighth of January eighteen forty six को, क्योंकि अलीवाल अलीवाल नाम था वहां का, तो Aliwal near the Sutlej river in Punjab, तो यहां पर ये बैटल होती है। अगली बार के लिए याद रखिए किस किस के बीच में हुई थी। एक थे आपके सर हेनरी स्मिथ, ठीक है, बीच में जरा, एक थे आपके Sir Henry Smith and Sikh were led by the Ranjot Singh Majithia. अठारह सौ छियालीस की बात है जब आपकी फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर भी होती है आपकी, ठीक है, फिर सेकंड एंग्लो सिख वॉर होती है, किस ट्रिटी के साथ शामिल होती है, ट्रीटी ऑफ लाहौर आपको याद होना चाहिए, what is treaty of Lahore, और हमने डिस्कस किया था इसको हिमाचल जीके में ही, एंड जिसमें ह्यूमिलिएटिंग ट्रिटी होती है, एक करोड़ एक करोड़ रुपये देना होता है उनको, then Sutlej boundary बना दी जाती है। उसके बाद एक और ट्रिटी होती है that is treaty of Bhairowal, क्योंकि इससे सिख जो होते हैं फर्स्ट वाली जो ट्रिटी होती है उससे नाखुश होते हैं, वही ह्यूमिलिएटिंग ट्रिटी है, एक और ट्रिटी साइन करते हैं, तो फिर ट्रिटी ऑफ भैरोवाल साइन कर दी जाती है फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर के दौरान ही। Question number twenty five, which of the following is the oldest princely state in Himachal that find mention in the Mahabharata, the Puranas and the work of Panini? तो कौन सा ये है जिसका जिक्र सभी जगह पर मिलता है? तो वी have Trigarta. कहां पर? Trigarta, oldest princely state, Trigarta, यानी कि तीन नदियां हैं वहां पर, उसके कहीं गर्त में बसा हुआ है, उसके कहीं बेस में बसा हुआ है, जहां ये ऊपर से कहीं से रिवर आ रही हैं और नीचे जाकर के, और कांगड़ा या त्रिगर्त जो है वो कहाँ वहीं पर है। आप त्रिगर्ता के बारे में मुझे बताइएगा कि कौन कौन सी रिवर्स हैं। अगर आप कहते हैं भैया ब्यास, सतलुज और ये रावी है, तीन नदियां हैं, या कोई और तीन नदियां हैं, लेकिन किसी ने इन तीन नदियों का नाम कुछ और ही दिया होता, वो ज़्यादा ज़रूरी है कि तीन नदियां जो हैं वो अलग हैं। वो कौन सी तीन नदियां हैं वो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। Question number twenty six, in the year eighteen zero four who was invited to invade Kangra by the ruler of the Bilaspur Mandi. ये पहले वाला क्वेश्चन देखो रिपीटेडली आ गया है। Allied में अगर आपने पढ़ा होता तो एच एस में आप ठीक कर लेते उसको। तो अमर सिंह थापा बुलाया बुलाया गया था। Who edited the Vanshavalis of the Raja of the Kullu princely state, किसके द्वारा ये एडिट हुई थी हमें पता होना चाहिए। एग्जाम में अगर क्वेश्चन पूछा गया तो तब तक तो पता है होनी चाहिए एटलीस्ट। तो कैप्टन हार्टकोट, तो कैप्टन हार्टकोट के द्वारा ये वंशावलीज को एडिट किया गया और the Raja of the Kullu princely state. Question number twenty eight, in which year did Lahaul and Kullu become the British territory. ये भी जरूरी हो गया कि लाहौल और कुल्लू जो है वो कब ब्रिटिश टेरिटरी बनती है। Question number twenty eight we have answer question number sorry eighteen forty six के आसपास। अब इसमें ही आपका अठारह सौ उनतालीस में सिखों ने कैप्चर कर लिया था कुल्लू को from Raja Ajit Singh. Captured by Sikh around कब, अठारह सौ उनतालीस के आसपास में। और ये ब्रिटिश गवर्नमेंट को बाद में दे दिया जाता है। And Lahaul Spiti become the part of the district of the Kangra as a sub sub division under control of the assistant commissioner. तो ये तो ज़्यादा जरूरी नहीं है, लेकिन फिर भी आपको इतना कर तो पता ही होना चाहिए अठारह सौ छियालीस के आसपास। इसीलिए ही इसीलिए ही आप देखते हैं ये किसका पार्ट बनते हैं, पंजाब हिल स्टेट का पार्ट बनते ही है, पंजाब हिल स्टेट्स में। और अंतर क्या होता है, एक होता है आपका शिमला हिल स्टेट, ठीक है, तो Shimla hill states, Shimla hill state. अब देखिए दोनों में अंतर क्या है, सिंपल सा अंतर देखिए कितना है। अगर हम एक और देखें, ठीक है, एक मिनट जरा, अब हम यहां से देखते हैं थोड़ा सा इसको <clears throat> कुछ ठीक जैसा कलर मिल जाए, ठीक है। So we have Shimla hill state और दूसरा हो गया आपके पास, एक पे करते हैं इसको, तो Shimla hill state they were not directly controlled by the Britishers. यहां पर पंजाब हिल स्टेट्स जो हैं they were directly controlled by directly controlled by Britishers controlled by Britishers. लेकिन ऊपर ऐसा नहीं था शिमला हिल स्टेट में। शिमला हिल स्टेट में आपका इनडायरेक्ट रूल था, इनडायरेक्ट रूल था यहाँ पर। और यहाँ पर उनको सनद ग्रांट की गई थी कि जो भी हिल स्टेट्स होंगे उनको सनद ग्रांट की गई। उनको कहा कह दिया था कि भैया अगर आप हमारी हेल्प करते हैं गोरखास के गोरखा को यहाँ से भगाने में, तब हम आपको सनद ग्रांट कर देंगे। आप देखेंगे कि अठारह सौ पंद्रह के आसपास सभी को सनद ग्रांट करनी शुरू कर दी जाती है। अठारह सौ पंद्रह में आपकी लगभग सितंबर में अठारह सौ पंद्रह में महान चंद्र बिलासपुर उनको सबसे पहले सनद ग्रांट कर दी जाती है। फिर उसके बाद सब्सिक्वेंटली आप देखेंगे बहुत सारे राजा उनको भी सनद ग्रांट की जाती है। सनद कंडीशनल इंडिपेंडेंस, उनको कहा गया कि आपको हमें बेगार देनी पड़ेगी, आपको बेट सिस्टम अप्लाई करना पड़ेगा, आपको रिफॉर्म लाने पड़ेंगे, सड़कें ठीक करनी पड़ेगी, बहुत सारे रिफॉर्म उन्हें करने पड़ेंगे, ब्रिटिश रेजिडेंट रखना पड़ेगा। तो ये सारी चीजें उन्हें करनी पड़ेगी सनद में। लेकिन राजा तो आप ही रहेंगे। लेकिन अगर हम पंजाब स्टेट्स की बात करें, जो ये लाहौल वाला है, कुल्लू वाला है, जो सिखों के अधीन था, अब ये तो उन्होंने कैप्चर कर ही लिया था अंग्रेजों ने, अंग्रेजों ने सिखों को हरा दिया। अब सिखों के अधीन जो भी टेरिटरी थी वो ब्रिटिश के अधीन आ गई, डायरेक्ट कंट्रोल। तो that is the difference between Punjab hill state and Shimla hill state. और यह दोनों में किस तरीके से आपके प्रजामंडल मूवमेंट चलते हैं वो कहानी भी अलग है फिर, खैर उस पर कभी और आएंगे। Question number twenty nine, around which century did the Thakurs and the Ranas of the Lahaul came under came under the control of the Chamba princely state. तो question number twenty nine we have कि वो कब आते हैं, ठाकुर और Rana of Lahaul Spiti came under the direct control of the Chamba princely state. Question number twenty nine, तो ये आते हैं लगभग टेंथ से इलेवन टाइम पीरियड में, टेंथ से इलेवन एट सेंचुरी में, कहाँ पर है ये है आपका टेंथ से इलेवन सेंचुरी की टाइम पीरियड में ये इनके अधीन आ जाते हैं। कौन से वाले, Thakur and Rana of Lahaul came under the direct control of the Chamba princely state. Next we have अठारह सौ, question number thirty, in eighteen zero four the ruler of the Bilaspur Mandi Chamba, ये किसको इनवाइट करते हैं? फिर से वही क्वेश्चन है, देखो गोरखास को इनवाइट करते हैं। The first historical mention of the Trigarta found in the writing of the Sanskrit scholar. तो किस संस्कृत स्कॉलर के राइटिंग में हमको सबसे पहले त्रिगर्ता का मेंशन मिलता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है और याद भी होना चाहिए। तो वी है पाणिनि। पाणिनि ने फिफ्थ सेंचुरी बीसी में फिफ्थ सेंचुरी बीसी में इसका जिक्र किया था। फिफ्थ सेंचुरी बीसी में उन्होंने इसका जिक्र कर लिया था। आयुध जीबी संघा भी मेंशन किया उन्होंने, ठीक है, आयुध जीबी संघा, ठीक है, as mention as the confederation of the six states, जिसको उन्होंने कहा त्रिगर्ता शास्तास, त्रिगर्ता शास्तास, दंडकी, कौरष्टकी, तो वो सब चीजें हैं। लेकिन उसमें से एक एक ही आपका भरमौर से संबंधित है जो नाम डिसिफर कर पाए हैं। लेकिन छह थे, सिक्स कन्फेडरेशन, सिक्स स्टेट्स का कन्फेडरेशन था ये। Question number thirty two, who helped Raja Sansarchand of the Kangra to take over the fort of the fort from the Jeevan Khan, son of the Muslim governor Nawab Saif Ali Khan around seventeen eighty two seventeen eighty three. तो किसके द्वारा उनकी हेल्प की गई थी? यहाँ पर भी अलग अलग बुक्स में आपको देखने को मिल जाएगा। तो we have Jai Singh Kanhaiya, ठीक है, जयसिंह कन्हैया। अब दूसरी स्टोरी क्या है यहाँ से रिलेटेड, कि एक तो यहाँ से है कि जयसिंह कन्हैया के अधीन आ गया था ये, कि दोनों ने संसार चंद की, जो जयसिंह कन्हैया है उन्होंने संसार चंद की हेल्प की और उनके पास ये फोर्ट आ गया। लेकिन कुछ का कहना यह भी है कि जयसिंह कन्हैया ने जीवन खान को रिश्वत दे दी कि भैया ये फोर्ट तुम हमारे हवाले कर दो, और ये फोर्ट जो था वो इनके पास सत्रह सौ छियासी के आसपास तक रहा। उसके बाद उसके बाद संसार चंद की हेल्प की गई जस्सा सिंह रामगढ़िया के द्वारा, वो इनकी हेल्प करते हैं और ये फोर्ट उनके पास आता है। तो सेकंड स्टोरी कुछ इसलिए इस इस तरीके से रिलेटेड है, लेकिन आपको जो यहाँ पर दी गई स्टोरी है उस मुताबिक ही आप याद रखें, एग्जाम के लिए और ज़्यादा जरूरी हो जाएगा। Clear. Then we have next question, question number thirty three, who founded the Nurpur princely state? Nurpur princely state की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो thirty three is Jethpal. Answer is Jethpal के द्वारा नूरपुर प्रिंसली स्टेट की स्थापना कर दी गई। कब? लगभग इलेवेंथ सेंचुरी के द्वारा, इलेवेंथ सेंचुरी एडी में, है ना। जेठपाल यंगर ब्रदर था of Anangpal two, the ruler of Delhi. The state was originally called Dhameri. Question number thirty four, according to Yun Tsang, which of the following was the distinct state during the seventh century A D where twenty where about twenty Buddhist Sangamas with one thousand priests mostly studied the Mahayana? Import बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए जो यूनिक क्वेश्चन लगता है ना उसको आप जरूर ध्यान में रखें। जो तो आपको लग रहा है नॉर्मल सा क्वेश्चन है, आ ही जाएगा कुछ ना कुछ लॉजिक करके, या आपको पता है उस चीज़ के बारे में, तो वहां पर ज़्यादा ध्यान की जरूरत नहीं है। लेकिन जो क्वेश्चन नहीं पता है वहां पर और ज़्यादा ध्यान होना चाहिए। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, तो according to Yun Tsang which of the following was the distinct state during the seventh century A D? तो सातवीं सेंचुरी एडी में ऐसा कौन सा डिस्टिंक्टिव प्लेस था, ऐसा कौन सा यूनिक प्लेस था where about twenty Buddhist Sangamas with one thousand priest mostly study the Mahayana? तो answer is Kuluta. Answer is Kuluta. तो सेवन सेंचुरी एडी में आपको यहीं पर उन्होंने जिक्र किया है, तो आंसर is Kulu का कुलुता। इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। तो <clears throat> ये यहाँ पर इसके आंसर भी दिए गए हैं। तो ये हमारा एक सेक्शन था, ठीक है, एक सेक्शन हो गया आपका। नेक्स्ट सेक्शन की तरफ जाते हैं। नेक्स्ट we have, <coughs> अच्छा यहीं पर है आपका गोरखा इन्वेजन। तो ये आपका यहाँ ऊपर भी आ गया था। देखो अगर तो आप मेंस की, अगर आप एच एस के सिलेबस की तरफ जाए जाते हैं तो वहां पर ये लाइन लिखी गई है। अब मेरी आप सभी से विनती तो यही होगी, रिक्वेस्ट यही होगी कि आप एक बार सिलेबस देखें, बहुत इंपॉर्टेंट सिलेबस है। अगर आप इस सिलेबस को एक बार देख लें, अगर किसी ने नहीं देखा है तो इसका मतलब वो हिमाचल के एग्जाम की तैयारी ही नहीं कर रहा है। भैया आपको हिमाचल प्रदेश का सिलेबस तो एक बार पता होना चाहिए। अगर आप पटवारी की भी तैयारी कर रहे हैं ना, पटवारी की भी तैयारी कर रहे हैं, आपको हिमाचल जी की कवर कैसे करनी है वो आइडिया आपको प्रॉपर मिलेगा सिलेबस से। अब लोगों का कहना ये होता है कि भैया सिलेबस देखें, हम छोटे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, एच एस का सिलेबस क्यों देखें। अगर आपको पढ़ना है कुछ चीज हिमाचल जीके के लिए पढ़नी है, फॉर एग्जाम्पल आपको कुछ भी पढ़ना चाह रहे हैं हिमाचल जीके के लिए, आपको ये तो पता होना चाहिए कि हिमाचल में आप क्या क्या पढ़ सकते हैं। तो वो पता कहाँ से लगेगा? इस सिलेबस से, ठीक है, इस सिलेबस से लगेगा पता। तो एक बार जरूर देखिएगा सिलेबस को, हो सकता है थोड़ा बहुत कंफ्यूज हो जाए, लेकिन आपने क्या करना है, सब यूनिट थ्री देखना है, सिर्फ सिर्फ और सिर्फ सब यूनिट थ्री।
कुछ भी नहीं देखना है उसमें। जीएस वन का unit one sub unit three, G S one, फिर आपका unit two sub unit three, फिर unit three sub unit three, फिर वैसे ही आपका G S two unit one sub unit three, वैसे ही करके आप आगे चलते रहेंगे। तो we have Gorkha invasion. यहाँ से मेंस के क्वेश्चन बनते हैं डायरेक्टली कि भाई जब गोरखा इन्वेजन यहाँ पर किया उसके क्या कंसिक्वेंसेज रहे, क्या नेचर था उसका, क्या ट्रीटी ऑफ सगौली थी। Question number one, which of the following statement is not correct. क्या बोला गया है? Not correct बोला गया है। पहली है the battle of the Nadaun was fought fought between Raja Bhimchand of the Kahlur and the Mughals. क्या ये राजा भीमचंद के साथ लड़ी गई थी? हाँ, क्या ये भीमचंद के साथ लड़ी गई थी? तो आंसर तो भीमचंद के साथ आपकी लड़ी गई होगी, तो किसके साथ लड़ी नहीं गई होगी, है ना। तो we have next one, the in the battle of Dhalok Raja Janardhan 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 of the Chamba was defeated and Raja of Hindur Harichand was killed by Guru Gobind Singh in the battle of Bhangani. The Gorkhas defeated in the Kangra forces at Mahal Moria in eighteen oh six. क्या आपको ऐसा नहीं लग रहा है कि कुछ ना कुछ सारी की सारी स्टेटमेंट ठीक जैसे लग रही हैं, है ना? तो हम जब बात करते हैं बैटल ऑफ नदौन की, तो battle of Nadaun was fought between the Raja Bhimchand of Kahlur, ठीक है। तो पहली वाली जो स्टेटमेंट है is correct, है ना। यहां पर ये लिखा गया है Bhimchand of the Kahlur and the Mughals. हाँ, इससे पहले आपकी बंगानी की बैटल हो चुकी होती है, ये वाली जो बंगानी बैटल है वो इससे पहले हो चुकी होती है। उसके बाद क्या होता है, यहाँ पर अलिफ खान को भेज दिया जाता है कि अलिफ खान को भेजा यहाँ पर कि भैया आप जाओ स्टेट से, जो भी यहाँ पर हिल स्टेट्स हैं उनसे टैक्स कलेक्ट करके ले आओ। तो अब जाकर के अलिफ खान को भेज दिया जाता है, अलिफ खान, और ये इकट्ठा करते हैं, ये बाद में हेल्प लेते हैं किसकी, गुरु गोबिंद सिंह की हेल्प ली जाती है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट is correct कि भाई इनके बीच में ये होती है। उन्होंने कहा कि भाई हम आपको टैक्स देना पड़ेगा, लेकिन यहाँ के राजा कहते हैं, राजा भीमचंद भी कहते हैं भाई हम टैक्स नहीं देंगे। So battle of Nadaun was fought. Second वाली बैटल बताई गई है battle of Dhalok. Battle of Dhalok was fought in sixteen twenty three between Raja Janardhan of Chamba and Raja Jagat Singh of Nurpur. तो this statement is also correct कि भैया ठीक है, in this battle Dhalok Raja Janardhan Janardhan of the Chamba was defeated. तो राजा जनार्दन जो चंबा के थे वो बैटल को हार जाते हैं। The Mughal supported Raja Jagat Singh, लेकिन बाद में आप देखेंगे कि जगत सिंह ही आपका मुगल्स के खिलाफ विद्रोह कर देता है। तो this statement is also correct, first statement is also correct. Third statement, Raja Hindur Raja Hindur Raja of Hindur Harichand was killed by Guru Gobind Singh in the battle of Bhangani. तो बैटल ऑफ बंगानी में आप देखेंगे कि इनकी डेथ हो जाती है जो हिंडूर के राजा होते हैं। तो this statement is also correct. Battle of Bhangani जहां पर एक तरफ आपके यही होते हैं राजा भीमचंद ऑफ the Kahlur होते हैं, लेकिन उनकी सहायता करते हैं ये। इसके पीछे बहुत लंबी कहानी है, वहां पर हम नहीं जा रहे हैं। तो इस this statement is also correct. Fourth, Gorkhas तो महल मोरिया की बैटल में आपके हरा दिया जाता है। तो सारी की सारी स्टेटमेंट आप देखेंगे यहाँ पर ये सारी की सारी करेक्ट है, ठीक है, ऑल ऑफ these.
Question number two, in eighteen oh four the ruler of the Bilaspur, Mandi, Chamba and other uh, small rulers of the Kangra area invited whom to invade. तो ये हमने ऊपर भी देखा अभी, अमर सिंह थापा को बुलाया गया था। Which of the following battle was fought on twenty-eighth of January eighteen forty-six between British, ये भी अभी आ गया था ऊपर, तो ये आपका battle of Aliwal was fought between Sir Henry Smith and Sikh led by Ranjit Singh. Who was the author of the Gorkha Conquest of the Arki? This is important question, ये अभी तक नहीं आया था, तो हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर चार का आंसर हो गया आपका, आ, ये लिखी गई थी उलभ सिंह है कहीं पर, हाँ ये आपका हो गया, answer is D. Question number four answer is D, written by Udham Singh Kumar, यहां पर लिखा है परमार, है ना, इनका पूरा नाम जो है वो है Udham Singh, and it was published in nineteen oh three. Question number five, near which fort the near which which fort or battle was fought in May eighteen fifteen between Britishers and the Gorkhas in which Bhakti Thapa was killed? तो आप देखेंगे कि यहाँ पर जो फोर्ट ऑफ मलाव है that was captured by the Britisher, Ochterlony इससे संबंधित हैं, तो याद रखिएगा क्वेश्चन नंबर आपका ये हो गया battle of fort of Malao, this was captured. Question number six, where was the decisive battle, यहाँ पर भी आपके question number six, where was the decisive battle fought between the Gorkhas and the British during the first quarter of the nineteenth century? तो ये उनकी जो बैटल थी कहाँ पर लड़ी गई थी, देखिए after the Gorkhas suffered defeat by the British at various places, the final battle was fought in the foothills of the Shimla, जहां पर कहते हैं उसको place is Malao. The Gorkhas army couldn't stand in the front of British cannon and guns, and one of the very senior Gorkha general Bhakti Thapa suffered a bullet injury and died. Now the rest of the army dispersed and the battle was over. तो यहाँ पर तो आंसर तो नहीं बताया गया है, इसके आना था आपका सेम धार तो नहीं आएगा, धारती धार भी नहीं आएगा, Jaitak Jaitak hills, answer is A, Jaitak hills, important आपके लिए, ठीक है। यहाँ पर आंसर नहीं है लेकिन answer is Jaitak hills. Question number seven, which treaty signal the departure of the Gorkhas and the arrival of the British on the political canvas of of the Shimla hill state? The treaty of Sagauli sign की गई थी, एनटी दो हज़ार बारह में पूछा गया क्वेश्चन है। Raj Sansar Chand had to seek outside help to drive out Gorkhas from Kangra. The crucial help was provided by किसके द्वारा? महाराजा रंजीत सिंह के द्वारा। तो this were this were the these were the questions from this section, Gorkhas invasion, its nature and consequences and treaty of Sagauli. चलिए इसके आगे चलते हैं जरा। नेक्स्ट हमारे पास है, अब मैंने कहा था कि थोड़ी सी लंबी वीडियो रहेगी तो आपका पूरा का पूरा ध्यान यहाँ पर होना चाहिए। आप चलते हुए कहीं पर लाइब्रेरी जा रहे हैं, लाइब्रेरी से वापस आ रहे हैं, कुछ और चीज़ कर रहे हैं, खाना बना रहे हैं, घूमने जा रहे हैं, बस में जा रहे हैं, सुनिए इस वीडियो को, क्या जाता है, कुछ एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही तो आपके दिमाग में जाएंगे, एक वैल्यूएबल नोट ही आपका हो जाएगा कि भाई एग्जाम में क्या पता यहाँ से क्वेश्चन आ गया कुछ। Hill state in the colonial power, political in the administrative history, grant sanad in the territorial aggression. तो यहाँ से क्या क्या क्वेश्चन बने हुए देखो। अब पहला ही क्वेश्चन यहाँ से है, पहला क्वेश्चन है Who was the signatory of the East India Company in the Treaty of Sugauli? जब ये ट्रीटी ऑफ सगौली साइन की गई तो दूसरी तरफ कौन थे, ये यहां से क्वेश्चन पूछा गया। हमें पता होना चाहिए ट्रीटी ऑफ सगौली हुई कब, तो treaty of Sugauli exact date आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अठारह सौ पंद्रह में हुई थी। That was ratified, ratified आपका कब हुई है ये बाद में जाकर के फोर्थ मार्च, ये डेट आपने याद रखनी है, fourth of March eighteen sixteen में इसको रेटिफाइड किया गया between East India Company and the king of Nepal, ठीक है। एक तरफ थे आपके गुरु गजराज मिश्रा, कौन थे? गुरु गजराज मिश्रा, गुरु गजराज मिश्रा, और दूसरे आप थे लेफ्टिनेंट कर्नल पेरिस ब्रेडशॉ। तो यहां पर है हमारे पास ये पेरिस ब्रेडशॉ, और इनके बीच में ये संधि हुई थी। तो एग्जाम के लिए आपका जरूरी हो गया, इंपॉर्टेंट भी है। तो किस किस के बीच में ये हुई थी और कब हुई, रेटिफाई कब किया गया था? चार मार्च अठारह सौ सोलह को। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number two, in eighteen forty eight who suppressed the rebellion of the Wazir of Nurpur and then Pramod Chand of the Raja of the Jaspan and the Tarpur? किसके द्वारा ये रिवोल्ट को सप्रेस कर दिया गया था? In eighteen forty eight who suppressed the rebellion of Wazir of Nurpur, उसके बाद प्रमोद चंद राजा ऑफ जसपान एंड दतारपुर, इन लोगों के द्वारा रिवोल्ट की गई। तो उसको सप्रेस किसके द्वारा किया गया? Answer is mister Lawrence. तो लॉरेंस जी के द्वारा, लॉरेंस के द्वारा ये आपकी जो बैटल ये आपकी चली हुई थी, लड़ाई ये कर रहे थे ड्यूरिंग एंग्लो सिख वॉर। बात ही आपके एंग्लो सिख वॉर के दौरान की है, एंग्लो सिख वॉर के दौरान की ये बातें हैं। And the Nurpur, Wazir of Nurpur या पदम सिंह हो गया आपके कांगड़ा के राजा ऑफ जसमान, दतारपुर, उन्होंने भी रिवोल्ट करना शुरू कर दिया। Then the forces were sent under Mister Lawrence and the rebellion chiefs were captured and banished from banished to Almora, उनको डिटेन कर दिया गया एज अ पॉलिटिकल प्रिजनर। लेकिन प्रमोद चंद की जो है डेथ हो जाती है अठारह सौ इक्यावन में, died in eighteen fifty one. Next is who started who started a land revenue settlement in Chamba in eighteen seventy-six, which resulted in considerable gain to the state finances. तो ये भी आपका पहले आ गया था, Major Colonel Reid. The idea of the Viceregal Lodge was conceived by the Lord Lytton, yet the first reside there was. तो आइडिया तो जो था वो दिया गया था लॉर्ड लिटन के द्वारा, लेकिन वो पहले ऐसे कौन से व्यक्ति थे जो यहाँ पर रहे थे? तो वो थे आपके लॉर्ड डफरीन। कौन थे? लॉर्ड डफरीन थे। राष्ट्र राष्ट्रपति निवास भी आप कहते हैं इसको। The chief architect हमें पता होना चाहिए कौन था आपका, तो we can have the chief architect was, उनका नाम था हेनरी इरविन, Henry Irwin. आप इसको कहते हैं राष्ट्रपति भवन, ठीक है, और भी और इसको कहा जाता है Rashtrapati Bhavan. Viceregal Lodge was designated by the architect Henry Irwin और ये बनाया गया है जैकोबिथन स्टाइल में। यहीं पर लिख देता हूं मैं, कहीं पर भी इधर लिख देते हैं, जैकोबिथन स्टाइल में इसको बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है क्वेश्चन नंबर फाइव, फाइव ही है। In which year did Lahaul and Kullu become the territory? Allied में पूछा गया है। तो अभी हमने देखा कि लगभग अठारह सौ छियालीस ईस्वी में <coughs> इसको कैप्चर कर लिया गया था। ट्रीटी ऑफ अमृतसर होती है between Gulab Singh and the British granted hill areas of the Punjab and was given Gulab Singh, but the area of Lahaul and Spiti remained under the British control. Question number six, who among the following was the last Thakurai to be granted sanad by the British by the Britishers? Important question. Tharoch, this was the Tharoch. तो थरोच जो था उस समय किसके अधीन था? Kishan Singh. Around the fifteenth century this was granted sanad. Last ये सनद थी, पहले आपका Mahan Chand of the Bilaspur. Question number seven, according to the sanad granted to the Raja of the Sirmaur in eighteen fifteen, which of the following territory was return to him? कौन सी ऐसी टेरिटरी थी जो रिटर्न की गई थी? तो क्यारदा दून। आंसर is Kyarda Doon, ठीक है। ये क्यारदा दून जो था, according to sanad granted to the Raja of Sirmaur in eighteen fifteen, which of the following territory was return to him? तो क्यारदा दून वाला जो एरिया था that was return to the Raja of the Sirmaur. Then question number eight, after taking one look at the Shimla town during the British era, burst out, if one one were told that the monkey had built it, all one could say, what wonderful monkeys they must be, shoot in case they do it again. तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया यहाँ पर, ठीक है। ये किसके द्वारा कहा गया था? ये कहा गया सर एडविन लुटियंस के द्वारा, सर एडविन लुटियंस ने, ठीक है। यहाँ पर नहीं लिखा गया, एनटी दो हजार ये आया था सर एडविन लुटियंस। तो किसने कहा था कि after looking after taking one look at the Shimla town during the British era burst out, तो जो भी इसको दिखता था ब्रिटिश टाइम पीरियड में वो कहता था कि if one if one were told that the monkeys had built it, अगर किसी को कह दिया कि भैया मंकीज के द्वारा बनाया गया है तो ऑल वन, तो वो क्या कहेगा, what wonderful monkeys they must be shoot in case they do it again. तो उनको भाई फिर से उनको मार देना चाहिए अगर उन्होंने ऐसा फिर से किया तो। तो answer is Sir Edwin Lutyens. Next हमारे पास है topic topic is social and economic conditions under the colonial period with special reference to the social practices of the Bet, Begar and Reet, establishment of the British cantonment, national movement with special reference to the Prajamandal movement in Himachal Pradesh. तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे यहाँ से, तो लगभग आपके पंद्रह सोलह क्वेश्चन है ये। पहला क्वेश्चन इसमें से, the movement started under the aegis of the Kisan Sabha in which Lakshmi Singh and the Vaidya Surat Singh played pivotal role. वो कौन से मूवमेंट थी आपकी? तो that was Pajhota movement. कौन सा था वो? पझोता आंदोलन था, जिनमें आप देखेंगे कि आ, आप क्या देखेंगे उसमें, चलो इसको देखते हैं जरा। Lakshmi Singh and the Vaidya Surat Singh, उन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाया। तो वो था आपका पझौता आंदोलन। पझौता आंदोलन उन्नीस सौ बयालीस के आसपास ही आपकी शुरुआत होती है, nineteen forty two, October nineteen forty two. Farmer of the princely states plan to organise a massive mass movement जो गवर्नमेंट के खिलाफ था। Question number two, democratization of the administration was the main aim of, तो प्रजामंडल मूवमेंट का ही था। बहुत ईजी क्वेश्चन, कई बार क्वेश्चन आ जाएगा what was the aim of the Prajamandal movement, democratization of the administration. यहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन में सुधार लाना, राष्ट्र प्रजातांत्रिक तरीके से उसको ठीक करना, तो यह वहां पर लोगों का भी तो कुछ से हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, in eighteen forty eight who suppress the rebellion of the Wazir of the Nurpur and ये हमने अभी देखा भी यहाँ पर मिस्टर लॉरेंस, ठीक है। फिर से यहाँ पर मिस्टर लॉरेंस के द्वारा अठारह सौ अड़तालीस के आसपास इनको, इन रिवोल्ट को सप्रेस कर दिया गया था। तो ये है question number three, mister Lawrence. Next हमारे पास है question number four, which Himachali revolutionary edited Sudarshan Chakra magazine from Lahore during the pre independence period. तो this is very important question, क्योंकि अभी तक नहीं आया था ऐसा क्वेश्चन। तो ऐसे कौन से व्यक्ति थे, ऐसे कौन से हिमाचली रेवोल्यूशनरी थे who edited Sudarshan Chakra magazine from Lahore during the pre independence period. तो question number four answer is Inderpal. Inderpal ji के द्वारा उस समय सुदर्शन चक्र मैगजीन को लाहौर से एडिट किया जाता प्री इंडिपेंडेंस टाइम पीरियड की ये बात है। तो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, मार्क करके रखो इसको, दिमाग में बिठा करके रखो इसको। Question number five, when did the consultative body of the ruler of the princely state known as Narendra Mandal came into existence? तो नरेंद्र मंडल आप कब बना, ये आप, आपका उन्नीस सौ इक्कीस की बात है, एच पी एस दो हज़ार इक्कीस में। फिर आपका which building of the Shimla was the residence of A O Hume who conceived the idea of founding a Congress. A O Hume जब यहाँ पर थे तो उनका जो होम था उसको आप क्या कहते हैं यहाँ पर, ठीक है। आप देखेंगे कि जो एलन ऑक्टोवियन ह्यूम ह्यूम थे, आई सी एस थे आपके मेंबर ऑफ इंपीरियल सर्विसेज, ये यहाँ पर आते हैं the father of answer तो अच्छा फादर ऑफ इंडियन ऑर्निथोलॉजी में इनको कहा जाता है by those who found found in domestic and the pop of the Indian ornithology. तो इस करके भी आप याद रखते हैं, जो साथ ही साथ में यहाँ पर इंडियन नेशनल कांग्रेस का फाउंडेशन रखते हैं। कमेंट सेक्शन में बताइए इसका आंसर क्या हो सकता है। Who headed the Himalayan Riyasti Prajamandal? Who headed the Himalayan Riyasti Provincial Government with headquarter in at Shimla nineteen forty-eight? This question is also important. ठीक है, नाइनटीन फोर्टी एट में हिमालयन प्रांत प्रोविजनल गवर्नमेंट का सेटअप किया जाता है, हेडेड बाय शिवानंद रमौल। किसके द्वारा? Shivanand Ramol. Then question number eight, which means the state witness the Jugga movement. Jugga movement आपकी कहां पर होती है? बहुत इजी क्वेश्चन है आपका ये, ठीक है। अगर जुग्गा मूवमेंट की हम बात करें तो इससे पहले आपका देखते हैं हम पछौता मूवमेंट आपकी कहाँ पर होती है। जुग्गा मूवमेंट तो आपकी बिलासपुर में होती है, किधर आपका कहलूर।
अठारह सौ तिरासी के आसपास में ही, है ना। नेक्स्ट बुझौता बुझौता मूवमेंट से रिलेटेड है कहीं नहीं। Question number nine, who organise an agitation against the Raja of the Mandi in nineteen zero nine? उन्नीस सौ नौ में आप देखेंगे कि शोभा सिंह, शोभा राम, इनके खिलाफ में पहले जाते हैं कुछ बीस तीस लोगों के साथ, फिर जाते हैं तीन सौ लोगों के साथ, फिर जाते हैं कुछ ज़्यादा लोगों के साथ, फिर जाते हैं पचास हज़ार लोगों के साथ, फिर यहाँ पर बड़ा आंदोलन होता है। तो Shobharam important question. Question number ten, who presided over the conference of the Prajamandal of the hill states held at Jubbal on July thirteen nineteen thirty nine? तो उसको वो हेड कौन कौन करता है? Who presided over the conference of the Prajamandal of the hill states held at Jubbal on July thirteen nineteen thirty nine? Question number ten, answer is B, Bhagmal Sota. तो ये भी इजी क्वेश्चन था आपका। Which was the venue of the all India all India states people conference held on twenty six of January nineteen forty eight? What was the venue of the All India People's Conference? जब छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को होता है, ये कहाँ पर होता है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये होता है शिमला में आपका, इंपॉर्टेंट याद रखिएगा इसको। All India State People Conference छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस शिमला में। Which Raja of the Sirmaur princely state try to organise administration of the states on the British pattern? तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ऐसा कौन सा राजा था जो प्रिंसली स्टेट का था, सिरमौर प्रिंसली स्टेट का, उसने अपने राज्य का जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो चाह रहा था कि ये ये भी ब्रिटिशर्स की तरह ही हो जाए। तो क्वेश्चन नंबर बारह का आपका हो गया आंसर शमशेर प्रकाश। शमशेर प्रकाश इस तरीके का करना चाह रहा था। Then question number thirty, in which building of the Shimla town A O Hume conceived the formation of the Indian National, ये आपको मैंने अभी कहा था ऊपर, लेकिन answer is Rotheney Castle, this is the answer. ठीक है, ये हो गया आपका रोथेनी कैसल is answer. तो next question is question number fourteen, which two Thakurais were made subordinate to the Jubbal princely state in eighteen ninety six? तो कौन सी ऐसी आपकी प्रिंसली स्टेट्स थी, they were made subordinate to the Jubbal princely state in eighteen ninety six? Answer is Rabingarh and Ratesh. A answer is A, Rabingarh and Ritesh. Question number fifteen, which Raja of the Bushehr was hostile toward the British during the eighteen fifty seven mutiny? Question number पंद्रह का आंसर हो गया है हमारा शमशेर सिंह, बुशहर के अगर राजा की बात की जाए तो। Question number sixteen, who founded the Dhami Prem Pracharni Sabha in July nineteen thirty nine? Dhami Prem Prem Pracharni Sabha की स्थापना कब की गई? तो उन्नीस सौ उनतालीस में आप देखेंगे पंडित सीताराम है, चाहे वो और व्यक्ति हो गए जैसे भागमल सौटा हो गए, वैसे इसमें भागमल सौटा भी आना चाहिए आंसर, तो इसमें भागमल सौटा भी है। Who founded the Dhami Prem Pracharni Sabha. Organisation basis का नाइनटीन थर्टी सेवन में हो जाता है।
ठीक है, Prem Pracharni Sabha Dhami was organised and later converted to Dhami Riyasti Prajamandal. तो ये तो क्वेश्चन कुछ इस तरीके से होना चाहिए था कि भैया जैसे यहाँ पर है आपका आंसर इसका this. A Prem Pracharni Sabha Dhami was state और was organised in nineteen thirty seven and later converted into Dhami Riyasti Prajamandal on thirteenth of July nineteen thirty nine. Dhami Riyasti Prajamandal came under the leadership of Sitaram, put forward three demands. तो यहाँ पर सीताराम की इसमें आते हैं ये, लेकिन किसके द्वारा पर्टिकुलरली इसकी फाउंडेशन रखी गई थी ऐसा नहीं है इसमें। Abolition of Begar, reduction in land revenue, recognition of Dhami Prajamandal. The Rana rejected all the demands. On sixteenth of July nineteen thirty-nine, a delegation of the seven member headed by Bhagmal Sotha proceeded towards Dhami. At present uh, to the demands of the uh, Rana, Bhagmal Sotha was arrested at Ghanati. उसके बाद यहाँ पर फायरिंग होती है, उमा दत्त और दुर्गा दत्त दो व्यक्ति की डेथ हो जाती है। तो इस तरीके से आप याद रख सकते हैं इसको, ठीक है। नेक्स्ट है इसका ये वाला मंदिरों वाला पोर्शन, इसको हम करेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए इतना ही, ठीक है। इस वीडियो को देखिए और ये क्वेश्चंस को रिटेन कीजिए जितना रिटेन कर सकते हैं। एग्जाम से पहले हम इन सभी को कवर कर देंगे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। Thank you.